Good morning students. Today in your EVS class we do chapter number 2 main parts of our body. Today we can read the chapter main parts हमारे शरीर के, हमारी बॉडी के, हमारे शरीर के मुख्य अंग, पार्ट्स मीन्स मुख्य भाग। ठीक है, तो देखो रीड करते हैं स्टार्ट अपना। Our body has many organs. हमारे शरीर में मैनी ऑर्गन्स, बहुत सारे अंग हैं। It works like a machine. ये सभी एक मशीन की तरह काम करते हैं। किसकी तरह काम करते हैं? मशीन की तरह। Every organ performs a particular function. Her organ एक पर्टिकुलर फंक्शन यानी एक विशेष कार्य करता है। ठीक है, प्रत्येक ऑर्गन का अलग अलग काम है, वो अपना काम करता है। But all organ system are related indirectly to each other to perform various body function. लेकिन शरीर के सभी ऑर्गन सिस्टम एक दूसरे से इनडायरेक्टली यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं शरीर के अलग-अलग काम करने के लिए। ठीक है, शरीर के सभी ऑर्गन सिस्टम्स एक दूसरे से जुड़े हैं, रिलेटेड हैं, इनडायरेक्टली अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हैं एक दूसरे शरीर के विभिन्न कार्य करने के लिए। If they all work properly our body remains healthy and active. अगर ये सभी अपना काम प्रॉपरली करते हैं यानी कि ठीक प्रकार से करते हैं तो हमारा शरीर हेल्दी और एक्टिव रहता है, यानी चुस्त और स्वस्थ रहता है। But if unluckily any of the organs does not functions properly we become sick. लेकिन अनलक्की, अनलक्कीली अभाग्य से कभी हमारा शरीर का कोई ऑर्गन अच्छे से काम नहीं कर पाता है, काम करना छोड़ देता है, तो हम क्या हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं। We can see and touch some parts of our body parts. हम अपने शरीर के कुछ बॉडी पार्ट्स, कुछ बॉडी पार्ट्स ऐसे होते हैं जिनको टच कर सकते हैं और देख सकते हैं। These are called external. ये क्या कहलाते हैं? एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स। ये एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स कहलाते हैं। The body parts which we can not see are our internal body parts. Body के वो पार्ट, शरीर के वो अंग जिन्हें हम देख नहीं पाते, वो क्या कहलाते हैं? इंटरनल बॉडी पार्ट्स। क्या कहलाते हैं वो? इंटरनल बॉडी पार्ट्स कहलाते हैं। External body parts, there are three main external body parts in human beings. यहाँ पर मानव में तीन जो है मेन एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स बताए हैं। They are as follows, जो नीचे दिए गए हैं। नंबर वन हेड, सबसे पहला क्या है? Head. Head is the top most part of our body. Head हमारे शरीर का टॉप मोस्ट यानी सबसे ऊपरी भाग होता है। सबसे ऊपरी भाग क्या है हमारा? Head. It is very hard, यह बहुत सख्त होता है। It is the most important part of our body. यह हमारे शरीर का बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत ही आवश्यक भाग होता है। It has eyes, ears, nose, mouth, forehead, chin, cheeks etcetera. इसके, इसमें क्या क्या आते हैं हमारे हेड में? आँखें, कान, नाक, मुंह, माथा, ठोड़ी और गाल, ये सब हमारे किसमें आते हैं? हमारे हेड में आते हैं। It has skull which protect our brain. इसमें एक स्कल भी होती है, खोपड़ी भी होती है, ठीक है, जो हमारे किसको, ब्रेन को, दिमाग को प्रोटेक्ट करती है, उसकी सुरक्षा करती है। The brain help us to think. Brain हमारी क्या करता है? सोचने में हेल्प करता है, दिमाग हेल्प करता है ना सोचने में। The neck connect the head to the rest of the body. हमारी गर्दन जो है हमारे शरीर, सिर को और हमारी जो रेस्ट ऑफ बॉडी यानी बाकी शरीर के साथ हमारे सिर को जोड़ती है। The neck helps the head to move. गर्दन हमारे सिर को इधर से उधर मूव करने में हेल्प करती है। The head perform various functions. सिर हमारा जो है, हमारा सिर जो होता है वो बहुत सारे फंक्शंस यानी कई सारे फंक्शन, कई सारे कार्य करता है। Nose perform breathing and recognise different kinds of smell. Nose का क्या काम है? सांस लेना, ब्रीथिंग यानी सांस लेना और अलग-अलग प्रकार की जो है काइंड्स के अलग-अलग प्रकार की स्मेल को, खुशबू, गंध इन सभी को पहचानना, रिकॉग्नाइज मीन्स पहचानना। The tongue present inside the mouth is use for speaking and to taste food. जीभ जो हमारे मुंह के अंदर होती है उसका क्या काम होता है? बोलने के लिए हम हमारा प्रयोग करते हैं हम उसको, और टेस्ट करने के लिए। कोई भी खा, जब खाना, कोई भी चीज़ हम खाते हैं तो उसका टेस्ट हमें कैसे पता चलता है? जीभ हमारी हेल्प करती है कि ये इसका, इस चीज़ का, इस वस्तु का टेस्ट हमारा खट्टा है, मीठा है, नमकीन है, जो भी है हमारा, वो टेस्ट हमें टंग की हेल्प से पता चलता है। Eyes see different things and make us aware of our surroundings. Eyes जो है डिफरेंट थिंग्स, अलग-अलग चीज़ों को देखती है और हमें हमारे वातावरण से अवेयर करवाती है, उसके बारे में हमें ज्ञान देती है कि हमारे आसपास, हमारे चारों तरफ क्या-क्या है। Ear helps, sorry, ear hear different sounds. कान जो होते हैं वो अलग-अलग प्रकार की साउंड सुनते हैं, आवाज़ सुनते हैं। The hair on the head give it protection. जो सिर पर जो बाल होते हैं वो क्या करते हैं? सिर को प्रोटेक्शन देते हैं। And add beauty to us, और हमें सुंदरता भी देते हैं। अब है ट्रंक। ट्रंक का मतलब ये मत समझना यहाँ पर कि ट्रंक में सूंड, हाथी का सूंड नहीं बेटा, ट्रंक का मीनिंग धड़ भी होता है, यानी कि गर्दन, ये गर्दन से हमारी जब लेग स्टार्ट होती है यहाँ तक का जो शरीर होता है ये हमारा क्या होता है? धड़ होता है। The trunk has two main parts. Trunk के जो है दो मेन पार्ट्स होते हैं। The upper part of the trunk is called the chest. Upper part chest, इसका ट्रंक का ऊपरी भाग जो होता है वो क्या कहलाता है? चेस्ट यानी छाती कहलाता है। And the lower part is called the abdomen. और नीचे वाला भाग जो होता है वो क्या कहलाता है? एब्डोमेन यानी कि पेट कहलाता है। धड़ के कितने पार्ट हैं? दो पार्ट हैं। ऊपर वाला भाग हमारा चेस्ट कहलाता है और नीचे वाला एब्डोमेन कहलाता है। The trunk does not perform any visible function but all the important organs of the body are, are inside the trunk. Trunk वैसे तो हमारे दिखाई देने वाले विजिबल मीन्स दिखाई देने वाले फंक्शंस नहीं करता। कोई भी काम फंक्शन जो दिखाई दे वो नहीं करता। बट इम्पोर्टेंट ऑर्गन, हमारे शरीर के जो सबसे इम्पोर्टेंट ऑर्गन होते हैं वो क्या कहाँ होते हैं? हमारे ट्रंक में, यानी हमारे धड़ में ही होते हैं। They are the heart, जैसे कि हमारा दिल, the liver, the lungs, the kidneys, the stomach, the intestine and some other parts. हमारे प्राण, हमारी लंग्स जो होते हैं, किडनीज, स्टोमच हमारा पेट, और इंटेस्टाइन यानी कि आंत, छोटी आंत और बड़ी आंत होती है ना जो ये आंत, और, और भी अदर पार्ट्स, ये सब क्या होते हैं हमारे ट्रंक में होते हैं, हमारे धड़ में होते हैं। It provides place for arms, ये हमें आर्म्स यानी बाजुओं के लिए प्लेस प्रोवाइड करता है। It joins the head and the arm to the legs, यह हमारे सिर को धड़ से जोड़ता है, धड़ सिर से जुड़ता है, और हमारी बाजू और हमारी पैर जो होते हैं उनसे भी जुड़ता है। अब है लिम्स। लिम्स का मतलब अंग, यानी कि अब हमारा सिर हो गया, धड़ हो गया, अब धड़ से नीचे के अंग जो होते हैं, नीचे के जो पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? लिम्स बोलते हैं। हमारे धड़ से नीचे का पार्ट जो होता है उसको लिम्स बोलते हैं। Limbs are divided into upper and lower parts. Limbs को जो है दो पार्ट्स में बांटा जाता है, upper and lower part. Our arms make up our upper limbs and our legs are our lower limbs. Upper limbs और लोअर लिम्स में दो भागों में बांटा जाता है। जो हमारे हाथ यानी बाजू जो होती है हमारी, ये क्या होती है हमारी अपर लिम्स होती है, और जो टांगे होती हैं, पैर जो होते हैं हमारे, वो लोअर लिम्स होती हैं। Our upper limbs have arms, fingers and hands. Upper limbs में क्या आती है? बाजू, उंगलियां और हाथ। नेक्स्ट पेज पे आ जाइए बेटा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए अभी इन्होंने एग्जाम्पल दिए, जैसे कि we hold our friends hands when they get upset and use them to speak in sign language.
उदाहरण के लिए हम अपने दोस्त का हाथ पकड़ते हैं जब वो उदास होता है और उसके साथ यूज़ देम टू और हाथ को हम किस लिए भी यूज़ कर सकते हैं? साइन लैंग्वेज यानी इशारों में बात करने के लिए भी हम हाथों को प्रयोग करते हैं। Number two, we can use our hands to create shadow on the wall. हम अपने हाथों को दीवार पर शेडो बनाने के लिए भी, जैसे हमने कोई शेप बना ली और वो शेडो बनाते हैं तो हाथों को शेप दे सकते हैं ना कि इस टाइप के शेडो बनानी, इस तरह की परछाई बनानी है, तो हम अपने हाथों का प्रयोग करते हैं उसके लिए। Number three, we can push and punch with our hands. हम अपने हाथ से पुश कर सकते हैं, खींच भी सकते हैं और पंच यानी कि किसी को गुस्सा वगैरह भी मार सकते हैं। किसके हेल्प से? हम अपने हाथों की हेल्प से। Our hands help us to hold, lift, touch and point at things. हमारे हैंड्स हमारी किस किस में हेल्प करते हैं? होल्ड करने में, पकड़ने में किसी भी चीज़ को, लिफ्ट उठाने में, टच छूने में और पॉइंट एट थिंग्स किसी चीज़ की तरफ इशारा करने में हमारे हेल्प क्या करते हैं? हमारी हेल्प करते हैं। We can say namaste with our hands folded. हम अपने हाथ फोल्ड करके जोड़कर क्या बोलते हैं? नमस्ते। हम अपने हाथ जोड़कर नमस्ते भी बोल सकते हैं। We use them to eat, paint, play and clap clap. हम इनका हाथों का यूज़ किस लिए भी करते हैं? खाना खाने के लिए, पेंट करने के लिए, जैसे कोई पेंटिंग ड्रॉ करनी है या फिर दीवार कोई पेंट करना लगा लो तो पेंट करने के लिए, खेलने के लिए और क्लैप यानी ताली बजाने के लिए हम अब किसका यूज़ करते हैं? हाथों का यूज़ करते हैं। ये तो था हमारा अपर लिम्स। अब है lower limbs. Our lower limbs और legs also perform various important function. हमारा लोअर लिम्स यानी कि टांगे भी बहुत सारा बहुत अच्छा और अलग अलग प्रकार के कार्य करते हैं important. The legs have thighs, knees, toes and ankles. Legs में क्या क्या आती है हमारी? थाई, नी, टो और एंकल, ये सब क्या आते हैं हमारे थाई इसमें सॉरी लेग्स में आते हैं। The functions of the legs are as follow follows. टांगों के जो लेग्स हमारे पैरों के जो है फंक्शंस वो नीचे दिए गए हैं। Number one, we can climb stairs and trees with our legs. हम सीढ़ियाँ चढ़ सकते हैं अपनी पैरों के हेल्प से और पेड़ों पर चढ़ सकते हैं।
We can jump with our legs हम अपनी पैरों की हेल्प से जंप कर सकते हैं, कूद सकते हैं। We can stand with our legs हम अपनी पैरों की हेल्प से स्टैंड कर सकते हैं, खड़े हो सकते हैं। We can walk and run with our legs हम अपने पैरों की हेल्प से चल सकते हैं और दौड़ भी सकते हैं। We can kick ball or any other things with the legs हम अपनी पैरों की हेल्प से, लेग्स की हेल्प से बॉल को भी किक कर सकते हैं, लात मार सकते हैं या और किसी चीज़ को भी हम लात मार सकते हैं। तो ये है हमारा चैप्टर नंबर टू, कंप्लीट नहीं होता है ये अभी। बाकी का जो चैप्टर रह गया है वो नेक्स्ट क्लास में हम रीड करेंगे। आज हम ये page number fourteen, fifteen and sixteen, यही तीन पेज आपको अच्छे से रीड करने और इनको अच्छे से समझना है। Thank you students.